नमस्कार विद्यार्थियों, आपका स्वागत है पत्रकारिता एवं जनसंचार की क्लास में। अब तक आप मेरे पीछे की वीडियो देख चुके होंगे और मुझे पहचान ही गए होंगे। मैं हूं आपके assistant professor doctor Sadhana Srivastav. पत्रकारिता एवं जनसंचार विषय में मैं यहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय में। पिछले लेक्चर्स के सीरीज़ में आप ये देख चुके हैं कि पत्रकारिता में कितने सारे कोर्सेज चलते हैं और उनकी क्या-क्या अपॉर्चुनिटी और करियर से जुड़ी हुई संभावनाएं हैं। आपने दोस्तों विद्यार्थियों किसी भी मीडिया का कोर्स ज्वाइन किया हो हमारे विश्वविद्यालय से, चाहे वो डीआईपी हो, PGDJMC हो, MAJMC हो, जो पहले हमारे यहाँ एमजे कोर्स चलता था, अब उसका नामकरण जो है MAJMC हो गया है, यानी कि पत्रकारिता एवं जनसंचार में परास्नातक हो गया है। चाहे उसके विद्यार्थी हों, electronic media and film production के विद्यार्थी हों, या फिर ग्रामीण पत्रकारिता के डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स के विद्यार्थी हों। आप सबके जो कुछ संभावित प्रश्न आते रहते हैं समय समय पर, कभी यूट्यूब के जरिए, कभी फ़ोन कॉल से, और जिज्ञासाएं आती रहती हैं। आज का मेरा ये एक लेक्चर जो है ये सामान्य परिचय है मीडिया और पत्रकारिता के परिचय से जुड़ा हुआ। इसे देखने से पहले आप मेरे जो तीनों लेक्चर्स हैं पहले के, जिसमें मैंने मीडिया के बारे में बताया है, करियर अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बताया है और ये बताया है कि यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेज चलते हैं हमारे विश्वविद्यालय में, यानी कि उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय में पत्रकारिता विभाग की ओर से कौन-कौन से कोर्सेज चल रहे हैं, कितने डिप्लोमा कोर्सेज हैं, कितने सर्टिफिकेट कोर्स हैं और कितने डिग्री कोर्सेज हैं। उन सब के बारे में मैंने संपूर्ण रूप से एक वीडियो अलग से बना के डाला है। लेकिन उसके बावजूद आप सबका एक प्रश्न रहता है बहुत सारे विद्यार्थियों का कि मैडम हम कौन सा कोर्स करें और क्या संभावनाएं हैं या उसका क्या पैटर्न होता है। तो आप सबके जवाब और जिज्ञासाओं को देने के, जिज्ञासाओं को शांत करने के लिए मैंने ये लेक्चर बनाने का फैसला लिया और मैं ये बताना चाहूँगी आपको कि हमारे विश्वविद्यालय में जो भी कोर्सेज चल रहे हैं वो पर्टिकुलर एक निश्चित पैटर्न पे चलते हैं और उस पैटर्न का आधार होती है हमारे यहाँ की विवरणिका। कई सारे कोर्सेज हैं जो कि समय-समय पर अपडेट होते हैं या जिनका नामकरण चेंज होता है या कभी-कभी पेपर भी ऊपर और या कहीं आगे पीछे लग जाते हैं। तो इसके लिए विद्यार्थी बहुत कंफ्यूज होते हैं एग्ज़ाम के टाइम पे भी या शुरुआत में भी कि हम किस विषय का पेपर दें और मैडम हम किसके असाइनमेंट जमा करें, असाइनमेंट अपलोड हुए हैं कि नहीं हुए हैं, या फिर इसमें कैसे हम किसको करें। तो इन सारे प्रश्नों के जवाब देने के लिए आज मैंने ये वीडियो बनाने का सोचा। और इसमें मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहूँगी कि हमारे विश्वविद्यालय में जो वर्तमान में कोर्सेज चल रहे हैं उसमें से दो कोर्सेज, एक MAJMC जो कि डिग्री कोर्सेज है और दूसरा PGDJMC, इसमें ASSIGNMENT है, इनमें आपका 30 और 70 नंबर का डिवीज़न है। 30 नंबर के ASSIGNMENT होते हैं और 70 नंबर के थ्योरी की परीक्षाएँ होती हैं जो कि आपको यहाँ पे आके देना होता है। और ASSIGNMENT के लिए आपको एक अलग से कॉपी मिलती है जो हर अध्ययन केंद्र के पास या मार्केट में आपको कहीं भी बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। और ASSIGNMENT के जो प्रश्न पत्र होते हैं वो वेबसाइट पे अपलोड कर दिए जाते हैं। उनकी जो प्रश्न संख्या होती है और जो प्रारूप होता है उसको लिखने के लिए आप स्वतंत्र होते हैं। आप चाहें तो अपनी पाठ्य पुस्तक या जो एसएलएम है उससे या कुछ सामान्य ज्ञान से या गूगल से कहीं से भी देख के आप उसके आंसरों को लिख सकते हैं। वो एक आपका अभ्यास कार्य और ASSIGNMENT वर्क होता है जो कि आपकी सामान्य समझ को विकसित करता है पत्रकारिता से जुड़ी चीज़ों में। वो आपके 30 नंबर के होते हैं। और इसमें एक चीज़ का आप और ध्यान रखिए, आज मैं बताना चाहूँगी आपको, कई सारे लोग कहते हैं कि हमारे पास तो बहुत सारे एसएलएम आ गए, हमारे पास बहुत सारी किताबें आ गई और पत्रकारिता का ऐसा विषय है कि हम इसको कैसे समराइज़ करें या इसको कैसे पढ़ें। तो इस बारे में मैं आपसे कहना चाहूँगी कि सबसे पहले आप अपने पेपर के सिलेबस को देख लीजिए जो वेबसाइट पे अपलोड कर दिया गया है। और आपको यहाँ पे मैं एक बात और बताना चाहूँगी कि आपकी वेबसाइट जो है, जो सवाल आप मुझसे पूछते हैं या किसी से भी पूछते हैं, उन सभी सवालों के जवाब जो हैं वेबसाइट पे उपलब्ध हैं। अब हमारी वेबसाइट कुछ अपडेट भी हुई है और आप उसके स्टूडेंट कॉर्नर में जाके अपने किसी भी सवाल का जवाब या जिज्ञासाओं का समाधान कर सकते हैं। उसमें बाकायदा सारे असाइनमेंट्स पड़े हुए हैं, ईयर वाइज पड़े हुए हैं। और एक चीज़ का और मैं बताना चाहूँगी कि आपने जिस सत्र में एडमिशन लिया है, जैसे कि अगर आपने जुलाई 2020 में एडमिशन लिया है तो आपको जुलाई 2020 के जो पाठ्यक्रम का स्वरूप और संरचना थी उसके आधार पर आगे की प्रक्रियाओं को और आगे के एग्जाम्स को देना है। आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए कि अगला पेपर कौन सा है या कौन सा विषय मिल रहा है। आपने एडमिशन के समय पर ये एकदम अच्छे से ध्यान रख लीजिए कि जिस विवरणिका को आपने फॉलो किया है, जिस विवरणिका से आपने विषय लिए हैं, जैसे कि जुलाई 2020 का जिन लोगों ने भी एग्ज़ाम दिया होगा वो जानते होंगे कि हमारा जो एमजे कोर्स है, MAJMC कोर्स है, ये सेमेस्टर पर आधारित है, जिसके तीन पेपर फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, तीन पेपर जो हैं सेकंड सेमेस्टर में है, या जो भी उनके प्रश्नों की श्रृंखला और नामकरण है वो सारे आपके विवरणिका में उपलब्ध है। उसी के अनुसार आपको ASSIGNMENT जमा करना है, उसी के अनुसार आपको एग्ज़ाम देना है। और एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगी कि अगर किसी वजह से आप लोग कोई एग्ज़ाम छोड़ देते हैं या अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम नहीं दे पाते हैं तो हमारे विश्वविद्यालय ने आपको ये सुविधा दी हुई है कि आप लगातार द्वितीय सेमेस्टर का एग्ज़ाम दे पाएंगे, साथ में आप फर्स्ट सेमेस्टर के पेपर को भी बैक पेपर देने के बाद एक साथ दे सकते हैं। अगर आपका फर्स्ट और सेकंड दोनों सेमेस्टर का पेपर छूट जा रहा है किसी वजह से और आप बहुत परेशान हैं, तो हमारा विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन मुक्त विश्वविद्यालय आपको ये सुविधा प्रदान करता है कि आप उन दोनों पेपर के सेमेस्टर्स को भी कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं बैक पेपर देने के बाद, लेकिन MAJMC सेकेंड ईयर की आपको फीस जमा करके सेकेंड ईयर में भी एडमिशन लेना होगा।
इस वर्ष मैंने देखा बहुत सारे विद्यार्थी कंफ्यूज थे कि हमारा रिजल्ट नहीं आया है, हम एडमिशन लें या क्या करें। तो मैं यहाँ पे आपको ये बताना चाहूँगी कि आप अपने निर्धारित समय पर अपने कोर्स के द्वितीय वर्ष में एडमिशन ज़रूर ले लीजिए और निर्धारित समय पर ही एग्ज़ाम दीजिए। बशर्ते जो आपके पेपर छूटे हुए हैं, जो पेपर आपने फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर के पेपर्स नहीं दे पाए आप किसी कारणवश, वो आप अगले सेमेस्टर में दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको बैक पेपर भरना पड़ेगा। और दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण सूचना मैं बताना चाहूँगी इस बारे में, मीडिया से जुड़े या किसी भी विषय के कोर्स से जुड़े कोर्सेज के बारे में, कि आपको अपनी वेबसाइट देखने की आदत हमेशा के लिए रखनी है। अभी हम लोगों ने जुलाई में माननीय कुलपति महोदया के आदेश से बहुत ही अच्छा अभिनव प्रयोग किया था जो काफ़ी सफल रहा था, जिसमें हम लोगों ने ऑनलाइन काउंसलिंग क्लासेस जूम के माध्यम से अटेंड की थी। जैसे कि बहुत सारे विद्यार्थियों की ये समस्या रहती है कि मैं तो विश्वविद्यालय मुख्य परिसर में पहुँच बैठती हूँ, तो जो मुख्य परिसर के विद्यार्थी हैं वो तो उसका लाभ उठा लेते हैं, आके पूछ लेते हैं, लेकिन ये दूर दूर के क्षेत्रीय कार्यालयों पे या अन्य जगहों में या पूरे उत्तर प्रदेश में जो हमारे पत्रकारिता के विद्यार्थी हैं वो इसका लाभ नहीं उठा पा रहे थे। तो इसलिए हम लोगों ने ये जुलाई सत्र से फैसला किया था। अभी हम लोगों ने पिछले महीने ऑनलाइन काउंसलिंग की थी, जिसमें कि एक जूम आईडी जनरेट की गई थी और वो वेबसाइट पे अपलोड कर दी गई थी। तो उसमें क्या था कि आप कहीं के भी विद्यार्थी हो, किसी भी सेंटर के विद्यार्थी हो, अगर आपकी कोई जिज्ञासा है पत्रकारिता से जुड़ी हुई तो आप मेन कैंपस के टीचर्स के द्वारा संपर्क कर सकते हैं, आप उनसे अपनी समस्याओं के समाधान ले सकते हैं। ये वीडियो बनाने का सीधा सही तात्पर्य मेरा बस इतना है कि आप जो छोटी-छोटी बातों के लिए परेशान रहते हैं हर वक्त कि मैं ये जानकारी कहाँ से लूँ या मैं कैसे असाइनमेंट जमा करूँ या फिर मेरा ये पेपर छूट गया है या किसी संबंधित विभाग से अगर आपकी कोई समस्या का समाधान नहीं हो रहा है, तो इन सब बातों का एक ही जवाब है कि जो समस्या आपकी जिस संबंधित विभाग से है आप उसी से बात करिए, उनसे संपर्क में रहिए। और हमारे पत्रकारिता विषय के लिए अगर आपको कोई भी समस्या आती है, किसी भी सेंटर के हैं आप, तो आप जो हमारे यहाँ के छः कोर्सेज चल रहे हैं उससे जुड़ी किसी भी जानकारी को आप हमसे ले सकते हैं। हम लोगों का सीयूजी नंबर वेबसाइट पे उपलब्ध है, आप उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। थोड़ा सा और विस्तार करते हुए मैं बताना चाहूँगी, इस वक्त जो पुराने छात्र हैं वो तो जान चुके हैं, मुझसे मिल चुके हैं। जो नए छात्र हैं जिन्होंने इस बार प्रथम वर्ष में एडमिशन लिया है MAJMC के, उनके लिए मैं विशेष रूप से बताना चाहूँगी कि यहाँ पे तीन पेपर पढ़ाए जा रहे हैं इस बार, जो कि PGDJMC के भी फर्स्ट सेमेस्टर में है और MJ के भी फर्स्ट सेमेस्टर में है। पहला पेपर हमारा सिद्धांत से जुड़ा हुआ है, जिसमें सामान्य परिचय है और सिद्धांत और थ्योरी की बातें की गई है। दूसरा पेपर मीडिया और समाज से जुड़ा हुआ है और तीसरा पेपर हमारा सूचना संपादन और संकलन से है। तो ये जो भी पेपर्स हैं इनसे रिलेटेड हमने कई वीडियोस पहले डाले हुए हैं और इस तरीके की जो भी समाधान या शंका है उनका समय-समय पे आपको समाधान मिलता रहा है। और बाकी जो डिप्लोमा कोर्सेज हैं जैसे फिल्म प्रोडक्शन हो गया या ग्रामीण पत्रकारिता का पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा हो गया या फिर सी JMC जो कि सर्टिफिकेट कोर्स है ग्रामीण पत्रकारिता का, उसमें असाइनमेंट्स नहीं है। तो आपको ये ध्यान रखना है, उसमें असाइनमेंट नहीं है तो उसके पूरे पेपर्स जो हैं वो थ्योरी पेपर्स होंगे। तो उसके लिए आपको पास अध्ययन सामग्री पहुंच जाएगी, आप उसका अध्ययन करते रहिए। और जब आपके टाइम टेबल के अकॉर्डिंग, आपके एडमिशन के अकॉर्डिंग, जिस सत्र में या जिस ईयर में आपका अगर ईयरली कोर्स है तो ईयर के हिसाब से वार्षिक पद्धति के आधार पर एग्जाम होंगे, और अगर आपका PGDJMC का सेमेस्टर पद्धति पर आधारित कोर्स है तो आपके सेमेस्टर पद्धति से आधारित कोर्सेज होंगे। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और आप जो बार बार कंफ्यूज होते हैं, इसमें एक चीज़ को मैं और बताना चाहूँगी आपको कि आप कोड का ध्यान जरूर रखें। अगर एम ए एम जे जो था वो M J zero one, M J zero two और एम जे जीरो थ्री के तहत चल रहा था, MAJMC जो है 101, 102 और 103 के तहत चल रहा है। सेम यही चीज़ PGDJMC के साथ है। जो PGDJMC के पुराने सत्र के बच्चे थे, उनके अगर बैक पेपर हैं या वो कुछ अपना पुराना देना चाह रहे हैं तो वो P G D J M C zero one, P G D M C zero two और जीरो थ्री के पेपर देंगे। लेकिन जिन्होंने जुलाई 2020 से के बाद से एडमिशन लिया है PGDJMC के कोर्स में, उनके पेपर्स जो हैं 101 के कोड से दिए जा रहे हैं। तो आप अपनी परीक्षा देते वक्त, टाइम टेबल का मिलान करते वक्त अपने कोड का और विषय के टॉपिक का, दोनों का मिलान कर लीजिए, उसके आधार पर ही दीजिए। असाइनमेंट जो है वो समय पे जमा कर दीजिए। बाकी विषय से जुड़ी कोई भी जानकारी हो तो मैं मुख्य परिसर में 10 से 5 रहती हूँ शांतिपुरम प्रयागराज में। बाकी अगर आप किसी और भी सेंटर के विद्यार्थी हूँ तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, चाहे वो फ़ोन के ज़रिए या समय समय पे जो हम लोग जूम की क्लासेस लेते हैं, जब उसकी काउंसलिंग क्लासेस की अपडेट्स हो गए जूम आईडी के ज़रिए, या जैसे भी आप संपर्क करना चाहें आप कर सकते हैं। ये छोटा सा वीडियो मैंने सिर्फ आपकी शंकाओं के समाधान के लिए बताया था, क्योंकि इस वीडियो पे आप लोगों के बहुत सारे सवाल आते रहते थे। और अंत में चलते चलते मैं फिर आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि हमारा विश्वविद्यालय पूरा तरीके से अपनी सारी सूचनाओं को पूरी तरीके से वेबसाइट पे दे देता है, और वो जो वेबसाइट है वो हमारे लिए भी आधार वाक्य है। और आप अगर वेबसाइट को समय समय पर देखते रहेंगे, वेबसाइट पे दी हुई चीज़ों का आकलन करते रहेंगे तो आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी, क्योंकि उसमें सभी के फ़ोन नंबर भी उपलब्ध हैं, सभी सूचनाएं उपलब्ध हैं और समय समय पर होने वाले वेबिनार, सेमिनार या अदर सूचनाएं भी वेबसाइट पे उपलब्ध रहती हैं। तो मुझे लगता है मेरा ये छोटा सा वीडियो आपकी शंकाओं का समाधान करेगा। अगर आपके पास कोई और प्रश्न भी हो तो आप उनको कर सकते हैं। उत्साह के साथ पढ़िए, टीम वर्क में रहिए और सफल पत्रकार बनिए। आप सबको मेरी शुभकामनाएं। नमस्कार।